संगीत कार बपी लहरी अब हमारे बीच नहीं रहें उनकी निधन के साथ ही संगीत के एक यूग की भी समापन हो गई बपी लहरी मुल रुप से बंगाल के थे और फिल्म जगत में वॉलिवुड में उनका एक अलग संगीत था हिंदी फिल्म जगत में डिस्को म्यूजिक का परतिपादन संभव तो उन्होंने ही किया उन्होंने वेस्टर्न म्यूजिक को एक नए रूप में तरासा और उसको हिंदी फिल्म जगत में लाया डिस्को सौंग के रूप में वो बहुत फ्हेमस हुए लेकिन ऐसा नहीं है कि केवल वो डिस्को सॉंग के रूप में ही जाने जाते हैं उन्होंने बहुत मेलोडियस सॉंग भी बनाये है बंबलाश्ट का वो गीत मुझे जीने नहीं देती है दलाल का गीत ठहरे हुए पानी में इस तरह से बहुत सारे गीत अपनी आखों में बसार ले हमदम बहुत सारे गीत याद आ रहे हैं जिसमें मेलोडी भरपूर है और ये बपिदा का कमाल ही था किन गानों को उन्होंने इस तरह से मेलोडी में पिरोया कि आज भी वो अगीत सुनने पर हिर्दय को मन को सुकुन देती है वो बहुत प्यारे इंसान भी थे हम लोग फेस्टू फेस्टू कभी मिले नहीं लेकिन जब भी उनका इंटर्विव देखा कभी उनकी बातें हुई तो उनकी बातें चली तो बहुत ऐसे इंसान के रूप में वो सामने आये उभड़े कि वो एक जिंदा देल इंसान की तरह थे वो अब हमारे बीच नहीं है लेकिन उनके द्वारा बनाये गए संगीत हमेशा हमारी यादों में रहेंगे भगवान उनकी आत्मा को सांथी दे आज बपी लहरी को स्रद्धांजली के रूप में मैं एक इंस्ट्रूमेंटल सौंग उनको औरपित करता हूँ फिल्म दलाल का यगित ठहरे हुए पानी में पानी में एक इंस्ट्रूमेंटली के रूप पानी में पानी में एक इंस्ट्रूमेंटली के रूप पानी में पानी में एक इंस्ट्रूमेंटली के रूप पानी में हुकर श्रद्रूमें एक इंस्ट्रूमेंटली के रूप पानी में एक इंस्ट्रूमें गली झाल झाल झाल